जीत दर्ज की थी। Bureau report, DD news.
और अब बात झारखंड में सियासी हलचल की जो तेज हो गई है। झारखंड में 18 अक्टूबर से विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। चुनावी रण क्षेत्र के योद्धाओं के चेहरों का मतदाता बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और एनडीए इस मामले में इंडी गठबंधन को यहां पीछे छोड़ता हुआ दिख रहा है। इस बीच चुनावी घोषणा के साथ ही बयानों के तीर भी खुलकर चलने लगे हैं।
झारखंड में विधानसभा चुनाव की रणभूमि तैयार हो गई है। मैदान में योद्धाओं के उतरने का इंतजार है, जिसकी शुरुआत 18 अक्टूबर से पहले चरण के चुनाव के नामांकन के साथ प्रारंभ हो जाएगी।
झारखंड विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। राज्य में दो चरणों में 13 और 20 नवंबर को मतदान होना है, जबकि 23 नवंबर को नतीजे घोषित होंगे। वहीं चुनाव की घोषणा के साथ ही बयानबाजी का दौर भी तेज हो गया है। इस बीच केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता संजय सेठ ने कहा कि इस बार झारखंड में सत्ता परिवर्तन की बयार बह रही है और भाजपा की वापसी हो रही है।
पांच साल सिर्फ जनता को मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखाए, युवाओं का सपना चकनाचूर किया, महिलाओं के साथ धोखा दिया, उन्होंने युवाओं को धोखा दिया, वहां किसानों को धोखा दिया, हर वर्ग नाराज है। अब तो विदाई समारोह की डेट भी अनाउंस हो गई है, अब तो विदाई जनता ने तय कर दी है।
विधानसभा चुनाव में राज्य की इक्यासी सीटों पर एनडीए और इंडी गठबंधन के बीच प्रमुख रूप से मुकाबले के आसार हैं, लेकिन जयराम महतो की जेएलकेएम पार्टी कहीं-कहीं चुनावी संघर्ष को त्रिकोणीय भी बना सकती है। एक तरफ जहां एनडीए में सीट शेयरिंग पर सहमति हो चुकी है, वहीं दूसरी तरफ इंडी गठबंधन में अभी भी बार्गेनिंग का गेम चल रहा है। उधर झारखंड मुक्ति मोर्चा सांसद महुआ मांझी ने कहा कि जो उम्मीदवार जीत की गारंटी दे सके, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, उसे टिकट मिलेगा।
हमारा लक्ष्य है मैक्सिमम सीट जीतना और जीतने की गारंटी जो कैंडिडेट दे सकता है वो कैंडिडेट जिस भी पार्टी के हैं उनको टिकट मिलना चाहिए। किसी को संतुष्ट करने के लिए, किसी को खुश करने के लिए निश्चित रूप से कोई भी पार्टी टिकट नहीं देगी। वो देखेगी कि कौन सबसे ज़्यादा जीत का भरोसा दिला सकता है।
वहीं कांग्रेस खेमे में भी सीट शेयरिंग फाइनल नहीं होने से चिंताएं बढ़ती ही जा रही हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री और पार्टी के वरिष्ठ नेता सुबोधकांत सहाय ने कहा कि गठबंधन को जल्द से जल्द सीटों के बंटवारे की घोषणा कर देनी चाहिए।
जितना जल्दी है गठबंधन का सीटों का बंटवारा हो जाए, फिर अपने अपने हम लोग उम्मीदवार अपना डिक्लेयर करें, फिर एक जॉइंट कैंपेन का काम शुरू हो जाए। ये दोनों चीज मुझे लगता है कि 20 के अंदर में हो जाना चाहिए।
गौरतलब है कि पांच साल तक झारखंड की सत्ता में सहभागी रहे सहयोगी अपनी अपनी सीट की खातिर अपने नए दांवपेच खेलने में लगे हुए हैं। ऐसे में कहीं कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के बीच छोटे और बड़े भाई की खींचतान गठबंधन को कहीं मझधार में ही न डाल दे।
राजनीति में संभावनाएं बनी रहती है और विकल्प भी खुला रहता है। अंतिम वक्त तक दल और दिल बदल सकते हैं, ऐसी भी गुंजाइश रहती है। पसंद की सीट ना मिलने पर पार्टी छोड़ने का भी इतिहास रहा है, जो चुनावी मौसम में आम बात है और यह आने वाले कुछ दिनों में झारखंड में खूब दिख सकता है। DDNews के लिए विकास के साथ रांची से मैं दिवाकर कुमार।
और खाने पीने की चीजों को दूषित करने पर सख्त कार्रवाई के लिए यूपी सरकार।